दोस्तों, SEBI के पैनल बैठक में बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, जो पहले लॉट साइज पाँच से दस लाख रुपए था, उसको इंक्रीज करके बीस से तीस लाख रुपए कर दिया जाएगा derivatives के अंदर। तो आपको इसको कैसे देखना है और आप पे इस पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, चलिए इसको समझ लेते हैं। और जो वीकली कॉन्ट्रैक्ट रहते हैं ऑप्शंस के अंदर, उसको भी चेंज किया जा सकता है। अभी कुछ भी नहीं किया गया है और जितनी भी यहाँ पे फेक न्यूज़ फैल रही हैं मार्केट के अंदर, आपको इससे बच के रहना है। और जो कुछ भी होगा आपके फ़ायदे के लिए होगा। जो भी SEBI यहाँ पे निर्णय लेगी आपके पक्ष में ही लेगी, जिससे कि आप जो रिटेलर्स हैं आपका लॉस ना हो सके और आप आराम से स्टॉक मार्केट में सस्टेन कर पाएँ। अब क्या होगा कि थोड़ा फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकता है अगर ये रूल लागू होगा तो। अभी कोई भी रूल लागू नहीं हुआ है, जैसे लागू हो जाता है देन आपको यहाँ पे हम कंफर्म कर देंगे चैनल के अंदर और अपने टेलीग्राम के ऊपर। अब यहाँ पे इसको थोड़ा हम ब्रेक डाउन करके समझ लेते हैं कि ये कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू का मतलब क्या होता है और आपको इसको कैसे यूज करना है। पहले हम आपको ये समझा देते हैं कि ये जो पाँच से दस लाख रुपए रहता है कॉन्ट्रैक्ट्स की वैल्यू निफ्टी के अंदर, ये कैसे आता है। देखिए यहाँ पे जो रियल टाइम में इस समय निफ्टी का रेट चल रहा है चौबीस हज़ार चार सौ तैंतीस पे चल रहा है। आपको इसको हम कैलकुलेट करके दिखा देते हैं। देखिए इसकी कॉन्ट्रैक्ट्स की वैल्यू कैसे निकलती है, चौबीस हज़ार चार सौ तैंतीस इंटू और जो यहाँ पे इसका लॉट साइज होता है उससे हमको इसको मल्टीप्लाई करना होता है। तो निफ्टी का कितना होता है यहाँ पे 25 होता है, ठीक है। जैसे आप इसको करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा छः लाख दस हज़ार आठ सौ पच्चीस, यानी कि ये क्या है दस लाख के अंदर ही है। ये कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू कितनी है, छः लाख दस हज़ार है। ओके, अब क्या है पाँच से दस लाख के अंदर यहाँ पे रहती है, तो यहाँ पे जो आपको प्रीमियम मिलते हैं सस्ते मिलते हैं और आप उसको ट्रेड कर सकते हैं। बैंक निफ्टी की बात करेंगे तो कितनी है, बावन हज़ार पाँच सौ अड़सठ है। अब ये क्या है कि इसको अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके लॉट साइज से, देन हमको सात लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ बीस की वैल्यू मिल रही है। ये क्या है, ये कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू है, ठीक है। अब इसको क्या है बढ़ा करके बीस से तीस लाख कर दिया जाएगी। आई मीन यहाँ पे जो पाँच लाख है उसको बीस लाख कर दिया जाएगा और जो यहाँ पे दस लाख है उसको तीस लाख। आई मीन यहाँ पे क्या है तीन से चार गुना का यहाँ पे डिफरेंस आ सकता है। अब इसका आपको किसके अंदर देखने को मिलेगा प्रभाव, आपको यहाँ पे कहाँ पे देखने को मिलेगा, सिंपल आपको इसके ऑप्शंस के प्रीमियम में देखने को मिलेंगे। अब क्या है कि क्या ये बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं है, option trading बंद नहीं होगी। क्या होगा ये हम आपको सबसे पहले बता देते हैं। देखिए जो भी यहाँ पे आपका लॉट साइज है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे निफ्टी का यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, ठीक है, और यहाँ पे निफ्ट और इसका पंद्रह है बैंक निफ्टी का, ठीक है। अब क्या किया जाएगा कि आपके कॉन्ट्रैक्ट्स वैल्यू को बढ़ाने के लिए आपके जो लॉट साइज है इसको इंक्रीज कर सकता है SEBI, ठीक है। अगर यहाँ पे ये लागू होगा तो उसको अगर बीस से तीस लाख करना है तो क्या करना है, सिंपल वहाँ पे क्या करेगा, लॉट साइज को बढ़ा देगा। लॉट साइज को बढ़ाएगा तो यहाँ पे आपका यहाँ पे जो ऑप्शन बाइंग में पैसा लगेगा वो बढ़ के लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये किसके लिए सही रहेगा, ये उन लोगों के लिए सही है जिनके पास अच्छा खासा पैसा है, एक्सपीरियंस हो चुका है मार्केट में, तो उनको कोई यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं होगा, उनका क्या है लॉट साइज बढ़ जाएगा, तो वहाँ पे वो क्या है जैसे दस लॉट से ट्रेड करते हैं तो वो क्या है पाँच लॉट से करेंगे, लेकिन प्रॉफिट उनका सेम रहेगा, ठीक है। ये न्यूज़ निकल के आई है। अब सेकंड यहाँ पे क्या न्यूज़ निकल के आ रही है SEBI के द्वारा कि जो यहाँ पे वीकली यहाँ पे एक्सपायरीज होती हैं, डेली एक एक्सपायरी होती है, उसको यहाँ पे क्या कर दिया जाएगा, जो एन एस सी है अपना और बी एस सी है, ठीक है, national stock exchange and Bombay stock exchange के जो भी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे वो क्या है एक एक दिन के अंदर इनकी एक्सपायरी कर दी जाएगी। कैसे, जैसे एन एस सी के अंदर अपने क्या है निफ्टी बैंक निफ्टी आता है तो इसको यहाँ पे रखा जाएगा और यहाँ पे बी एस सी का यहाँ पे फिर निफ्टी रख सकते हैं, ठीक है, तो ऐसे कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा कि जो आपको डेली एक्सपायरी देखने को मिलती हैं, आज यहाँ पे निफ्टी है, कल बैंक निफ्टी की, फिर निफ्टी की, सेंसेक्स की, मिड कैप की, बैंक्सेस की, ये सारी चीज़ें जो यहाँ पे वोलेटिलिटी क्रिएट कर रही हैं मार्केट के अंदर, ये सारी चीज़ों को हटा दिया गया है जो नॉइस रहती है। अब क्या होगा कि जो रिटेलर्स हैं या फिर जो कम पैसा लेके आए हैं मार्केट में, उनके लिए थोड़ा सही नहीं रहेगा और सही किया गया है। जिसके पास कम पैसा है वो चाह कर भी मार्केट से पैसा नहीं बना सकता है, क्योंकि आपके पास पैसा ही कम है और आप नए हैं तो एक्सपीरियंस की आपके पास कमी है, ठीक है। तो ओवरऑल जो भी SEBI फैसला लेगी सही लेगी, आप यहाँ पे देखिएगा। और यहाँ पे क्या भी सजेस्ट किया जा रहा है, ये भी कोई फाइनल निर्णय नहीं आया हुआ है, जो कि बहुत सारे लोग इसको आपको बता करके डिस्टर्ब कर, कर रहे हैं लोगों के कि ये हो ही जाएगा। हो जाता है अच्छी बात है, नहीं होता है तो और अच्छी बात है, ठीक है। आपको ऐसा यहाँ पे देखना है। और यहाँ पे क्या सात डिसीजन लिए गए हैं, आई मीन सजेस्ट किए गए हैं, अ, किसको, SEBI को, कि आप ये चीज़ें कर दीजिए तो जो option trading के अंदर लॉस हो रहे हैं रिटेलर्स को वो शायद कम हो जाए, ठीक है। तो ओवरऑल SEBI का मानना यही है कि रिटेलर्स का यहाँ पे कम से कम नुकसान हो और यहाँ पे सेफ प्ले कर पाएँ, ठीक है। तो ऐसा कर सकते हैं। लेकिन option trading क्या है, इस समय एक प्रकार का क्या है नशा हो चुका है, जो कि बहुत सालों से दिया जा रहा है, एज आप ड्रग्स मान लीजिए। अब क्या अगर इसको डायरेक्ट इंक्रीज कर दिया जाएगा बहुत ज़्यादा तो वहाँ पे क्या करेंगे लोग, अदर सोर्सेस पे स्विच करेंगे और वहाँ पे ट्रेड करेंगे, ठीक है। और वैसे तो सभी लोग फॉरेक्स करते ही हैं, सभी में करते हैं, तो जैसा एक्सपीरियंस होगा तो आप सभी में कर पाएंगे। लेकिन अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, सीखा नहीं है, तो सबसे पहले आपको सीखना पड़ेगा। तो आप इंडियन स्टॉक मार्केट हो कोई भी हो आप कर पाएंगे, ठीक है। फॉरेक्स में जाके आपको यहाँ पे बड़ा तीर नहीं मार देंगे, क्योंकि आपको पता होगा ना कि कैसे क्या करना है, तभी आप जान पाएंगे, ठीक है। उसमें तो आपको लेवल मिल जाएगा, एक, एक सेकेंड के अंदर आपको यहाँ पे क्या है पूरा जो है पैसा चला जाएगा। क्या होगा, आपको वहाँ पे सौ गुना का आप मार्जिन ले लेंगे, ठीक है। आपके पास यहाँ पे क्या है दस हज़ार रुपये हैं, आप यहाँ पे क्या है एक लाख दस लाख से ट्रेड कर रहे हैं, तो थोड़ा आपके निगेटिव होगा, आपका पूरा लॉस हो जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं फॉरेक्स के अंदर, ऐसे उसको भी समझना पड़ता है। तो अगर आप यहाँ पे कमेंट करेंगे तो फॉरेक्स के ऊपर हम क्या है वीडियो आपको प्रोवाइड करा देंगे कि कैसे क्या होता है फॉरेक्स, कैसे ट्रेड करना है, क्या चीज़ें होती हैं, पिप्स क्या होते हैं, सारी चीज़। इसको आप ज़्यादा सीरियस ना लें, ठीक है। अगर होगा तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो और अच्छी बात है, ठीक है। आपको ऐसा देखना है। और जो भी यहाँ पे न्यूज आती है आपको वहाँ पे टेलीग्राम पे व्हाट्सएप पे अपडेट कर दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। और वहाँ पे क्या है हम इसके लेवल्स भी वहाँ पे पुट ऑन कर देते हैं चैनल के ऊपर, ठीक है। तो थोड़ी आपकी हेल्प हो जाती है कि क्या लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के लिए। तो आपको जो है आज का जो न्यूज़ है ये समझ में आ गया होगा कि कैसे इसको देखना है, क्या इफेक्ट कर सकता है अपने ऊपर, ठीक है। तो अगर समझ में आ गया है तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, और क्या इसके फ़ायदे हैं क्या नुकसान है ये भी आप कमेंट करना, जिससे हम आप लोगों की नॉलेज चेक कर पाएँ कि आप लोग कहाँ से क्या नॉलेज ग्रहण कर रहे हैं। इसी के साथ हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।